तो आज इस वीडियो में हम बात करेंगे मिनातो नामिकाजे के बारे में, जो कि हिडन लीफ विलेज का फोर्थ होकागे रह चुका है और जिन्हें सभी लोग हिडन लीफ के येलो फ्लैश के नाम से भी जानते हैं। मिनाटो अपने जनरेशन का सबसे स्किल निंजा रहता है, जिसका बचपन से सपना रहता है कि वो होकागे बने। मिनातो और उसके टीम का कैप्टन जिराया होते हैं। जिराया मिनातो के स्किल्स को देख के काफी इंप्रेस हो जाता है। कुशिना उज़ुमाकी कोनोहा के निंजा एकेडमी में एडमिशन लेती है मिनातो के क्लास में और पहली नजर में ही मिनातो को कुशिना और उसके रेड हेयर पसंद आ जाते हैं। निंजा बनने के कुछ वक्त बाद कुशिना को कुमागाकुरे के शिनोबी किडनैप कर लेते हैं। कुशिना बिना किसी को पता चले दिए अपने बालों को तोड़ तोड़ कर रास्ते में गिरा रही थी ताकि कोई उसके बालों को देखकर उसे बचाने आए। मिनातो अकेले ही कुशिना को बचा लेता है और वापस उसे विलेज ले आता है। मिनातो कुशिना को अपने थॉट्स बताता है कि उसे कुशिना के रेड हेयर बहुत ही अच्छे लगते हैं। इस इंसिडेंट के बाद कुशिना को भी मिनातो पसंद आने लगता है और फिर वो दोनों कपल्स बन जाते हैं। टेल बीस्ट बॉम्ब से इंस्पायर होके मिनातो रसेंगन बनाता है। मिनातो को टीम सेवन का कैप्टन बनाया जाता है। मिनातो ककाशी, ओबितो और रिन का टेस्ट लेते हैं। उन तीनों को मिनातो के पास से दो बेल्स में से एक को हासिल करना है। ककाशी, ओबितो और रिन पर ज्यादा ध्यान ना देते हुए मिनातो से बेल लेने में लग जाता है। मिनातो तीनों को समझाता है कि ये टीम वर्क का काम है और बिना टीम वर्क दिखाए वो टेस्ट पास नहीं कर सकते हैं। ककाशी, ओबितो और रिन को डिकॉय बनाते हुए मिनातो से एक बेल हासिल कर लेता है। मिनातो तीनों के टीम वर्क को देखते हुए उन्हें पास कर देता है। थर्ड निंजा वॉर के दौरान टीम सेवन को कुसागाकुरे के कनाबी ब्रिज को डिस्ट्रॉय करने का मिशन मिलता है। मिनातो ककाशी को मिशन का इंचार्ज बना देता है क्योंकि उसे वॉर के फ्रंट लाइंस पर जाना होता है। मिनातो बचे हुए लीफ निंजास के पास पहुंचता है और उन सबको अपने कुनाई नाइफ देता है ताकि वो उन्हें अपने दुश्मन के डायरेक्शन में फेंक सके और मिनातो सभी को मार सके। मिनातो के बारे में जानने के बाद थर्ड सुचिकागे समझौता करने के लिए मान जाता है। मिनातो अपनी टीम के पास आता है। वो ककाशी और रिन को बचाते हुए उनके साथ मिशन कंप्लीट करता है और विलेज वापस आने के बाद वो ओबितो और वॉर में मरे सभी शिनोबिस के फ्यूनरल को अटेंड करते हैं। थर्ड होकागे मिनातो को फोर्थ होकागे बना देता है। ककाशी रिन को बचाने के मिशन में उसे भी खो देता है, जिसके बाद वो डिप्रेशन में जाने लगता है। ककाशी को डिप्रेशन से बाहर लाने के लिए मिनातो ककाशी को कुशिना की डिलीवरी तक उसे प्रोटेक्ट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी देता है। मिनातो और कुशिना अपने बच्चे का नाम जिराया के फर्स्ट बुक के मेन कैरेक्टर का नाम रखते हैं जो कि नारुतो होता है और इसके लिए वो जिराया से परमिशन भी लेते हैं, जिसके लिए जिराया बहुत ही खुश होते हैं। डिलीवरी के वक्त कुशिना का सील वीक हो सकता है और kurama बाहर आ सकता है। इस डर से थर्ड होकागे कुशिना के डिलीवरी के लिए एक सीक्रेट जगह पर स्पेशल अरेंजमेंट्स करवाता है, पर एक नकाब पहने रोग निंजा को इस प्लान के बारे में पता चल जाता है, जिसे हम तोबी के नाम से जानते हैं। डिलीवरी के दिन वो उस जगह पर अटैक कर देता है। नारुतो के बाहर आने के बाद वो सभी को मार देता है और नारुतो को पकड़कर वो मिनातो को धमकी देकर कहता है कि वो कुशिना को उसके हवाले कर दे, ऐसा कहकर वो नारुतो को ऊपर फेंक देता है। मिनातो नारुतो को बचा लेता है, पर तोबी कुशीना को वहां से लेकर चला जाता है। मिनातो नारुतो को टेलीपोर्ट करके घर ले आता है, जिसके बाद मिनातो कुशीना को बचाने के लिए वापस जाता है। कुशीना को नाइन टेल्स के अटैक से मिनातो वहां पर वक्त पर पहुंचकर उसे बचा लेता है, जिसके बाद कुशीना उसे बताती है कि वो मास्क पहना आदमी नाइन टेल्स की मदद से हिडन लीफ पर हमला करना चाहता है। मिनातो कुशीना को वापस नारुतो के पास ले आता है, जिसके बाद मिनातो नाइन टेल्स के अटैक से विलेज को बचाने चला जाता है। मिनाटो नाइन टेल फॉक्स के टेल बीस्ट बॉम्ब को विलेज से दूर टेलीपोर्ट कर देता है, जिसके बाद वो थर्ड होकागे को सब कुछ बताने के लिए जाता है, पर तो भी वहां आकर मिनातो को अपने साथ विलेज से दूर ले जाता है। मिनातो ये समझते हुए कि नाइन टेल्स मास्क पहने आदमी के कंट्रोल में है। मिनातो को ये पता नहीं होता है कि वो मास्क पहना आदमी उसका स्टूडेंट ओबितो उचिहा है और तोबी से लड़ते हुए मिनातो को शुरुआत में काफी डिफिकल्टी होती है, लेकिन उसके पावर्स को काउंटर करने के लिए मिनातो दो तीन फेल अटैक्स के बाद अपने रसिंगन से तोबी को हिट करता है, जिसके बाद नाइन टेल्स तोबी के कंट्रोल से फ्री हो जाता है। नाइन टेल्स होश में आने के बाद विलेज से दूर जाने लगता है, लेकिन फिर उसका पीछा कर रहे लीफ शिनोबी पर वो हमला करता है। मिनातो वापस गामा बुंतो के साथ नाइन टेल्स पर अटैक करता है। मिनातो नाइन टेल्स को पकड़ के उसके चारों तरफ बैरियर क्रिएट कर देता है ताकि वो बाहर ना जा सके और कोई उस बैरियर के अंदर ना आ सके। जिसके बाद मिनातो कुशीना और नारुतो को उस बैरियर के अंदर टेलीपोर्ट करके ले आता है। मिनातो कुशीना को बताता है कि वो नकाब पहना आदमी फिर से लीफ विलेज पर हमला कर सकता है, इसीलिए वो नाइन टेल्स के पावर्स का आधा हिस्सा अपने अंदर सील करके बाकी बचे पावर्स को वो अपने बच्चे नारुतो के अंदर सील कर देगा, क्योंकि नारुतो का नाजुक सा शरीर नाइन टेल्स के पूरे पावर्स को हैंडल नहीं कर पाएगा। और जब कभी भी वो मास्क पहना आदमी लीफ विलेज पर हमला करे तो नारुतो इन पावर्स का यूज करके उसे रोक लेगा। Minato reaper death seal jutsu से मिनातो नाइन टेल्स के आधे पावर्स येन को अपने अंदर सील कर लेता है। नाइन टेल्स ये समझ जाता है कि मिनातो उसे नारुतो के अंदर सील करने वाला है। उसे ऐसा करने से रोकने के लिए नाइन टेल्स नारुतो को मारने के लिए अटैक करता है, पर मिनातो और कुशीना आगे आकर नारुतो को बचा लेते हैं। जिसके बाद मिनाटो गेरोतोरा को समन करता है और उसे सील की चाबी देकर जिराया के पास भेज देता है और एट डायग्राम सील से नाइन टेल्स के यांग हिस्से को नारुतो के अंदर सील कर देता है। मिनातो नारुतो के अंदर अपने और कुशीना के चक्रा को भी सील कर देता है ताकि वो नारुतो की नाइन टेल्स के पावर्स को कंट्रोल करने में आगे हेल्प कर सके। नाइन टेल्स के पावर्स को सील करने के बाद मिनातो बैरियर को हटा देता है। कुशीना और मिनाटो थर्ड होकागे से नारुतो का ख्याल रखने को कहते हैं। पेन के साथ लड़ाई के वक्त नारुतो का सील बहुत वीक हो जाता है और नारुतो एट टेल्स में बदल जाता है। नारुतो नाइन टेल्स की बातों में आकर सील को अनलॉक करने ही वाला होता है, तभी वहां फोर्थ होकागे मिनातो आकर नारुतो को रोक लेता है। नारुतो फोर्थ होकागे को अपने सामने देखकर शॉक हो जाता है। नारुतो फोर्थ होकागे से पूछता है कि उसे नारुतो का नाम कैसे पता। मिनाटो उसे बताता है कि वो उसका फादर है। नारुतो फ्रस्ट्रेशन और गुस्से के साथ मिनाटो के पेट में एक पंच मार देता है और रोते हुए मिनाटो से कहता है कि वो अपने बेटे को कैसे एक जिंजूरिकी बना सकते हैं। इन सब के कारण उसे दोस्त बनाने में कितनी मुश्किल हुई। नारुतो के गुस्से को समझते हुए मिनाटो नारुतो को बताता है कि उसने ऐसा इसलिए किया ताकि नारुतो उस मास्क मैन को रोक सके जिसने लीफ विलेज पर हमला किया था। मिनाटो नारुतो को समझाता है कि वो पेन को विलन ना समझे क्योंकि वो नकाब पहना आदमी पेन को यूज कर रहा है। नारुतो मिनाटो से पेन के सवाल को पूछता है कि वो पीस कैसे लाएंगे, जिसके जवाब में मिनाटो कहता है कि इसका जवाब उन्हें नहीं पता, लेकिन उन्हें ये विश्वास है कि नारुतो इसका जवाब ढूंढ लेगा। और डिसअपेयर होने से पहले वो नारुतो के सील को ठीक कर देता है। सास्के के कहने पर ओरोचिमारू सभी होकागेस को रीएनिमेट करता है। हाशिरामा और तोबिरामा ये जानकर सरप्राइज हो जाते हैं कि मिनातो फोर्थ होकागे है। सभी होकागे एलाइट शिनोबी फोर्स की हेल्प करने के लिए वॉर में पहुंचते हैं। मिनाटो नारुतो को देखने की जल्दी में सबसे पहले पहुंचता है। सभी होकागे मिलकर टेंटेल्स को एक बैरियर के अंदर बंद कर देते हैं, जिसके बाद सभी एलाइट शिनोबी फोर्सेस टेंटेल्स को रोकने की कोशिश करते हैं, पर थोड़ी देर बाद टोबी टेंटेल्स के पास आ जाता है। मिनाटो उसे रोकने के लिए अपने शैडो क्लोन को भेजता है। टोबी को बिना मास्क के देखकर मिनाटो को तब पता चलता है कि टोबी एक्चुअली में उसका स्टूडेंट ओबितो उचिहा है। ओबितो टेंटेल्स को एब्जॉर्ब करके टेंटेल्स का जिंजूरिकी बन जाता है। ओबितो होकागेस के बैरियर को भी डिस्ट्रॉय कर देता है। मिनाटो ओबितो पर हमला करता है, पर ओबितो टेंटेल्स के पावर्स को कंट्रोल करने के बाद मिनाटो के राइट हैंड को डिस्ट्रॉय कर देता है। सेकंड होकागे वक्त पर आके मिनाटो को ओबितो के अटैक से बचा लेता है। मिनाटो का राइट हैंड वापस नहीं आता है, जिसे देखकर तोबिरामा कहता है कि ओबितो के अटैक्स इम्प्योर वर्ल्ड रीइंकार्नेशन पर भी इफेक्ट करेगा। ओबितो सभी को अपने बैरियर के अंदर डाल देता है ताकि कोई उसके अटैक से बच ना सके, पर नारुतो और कुरामा के अदर हाफ से चक्रा शेयर करते हुए मिनाटो सभी शिनोबीज को बैरियर के बाहर टेलीपोर्ट कर लेता है और ओबितो के अटैक से सबको बचा लेता है। ये जानने के बाद कि ओबितो पर सेज मोड से किए अटैक्स इफेक्ट करेंगे, नारुतो और मिनाटो सेज मोड के साथ एक बड़े रसेंगन से ओबितो पर हमला करते हैं, जिसके बाद मिनाटो का चक्रा लेवल बहुत ही कम हो जाता है, जिससे वो और फाइट करने से रुक जाता है। नारुतो अपने फ्रेंड्स के साथ ओबितो के अंदर से सभी टेल्ड बीस्ट को बाहर निकाल लेता है, जिसके बाद ओबितो वापस अपने बेस फॉर्म में आ जाता है और नीचे गिर जाता है। ककाशी ओबितो को मारने की कोशिश करता है, पर मिनाटो ककाशी को रोककर ओबितो से फिर से बात करने के लिए कहता है। ओबितो अपनी गलतियों की माफी मांगते हुए वॉर में मरे सभी शिनोबीज को फिर से जिंदा करने की कोशिश करता है, पर ब्लैक जेत्सु ओबितो के बॉडी पर कंट्रोल कर लेता है। मिनाटो और ककाशी को कुछ समझ नहीं आता है कि क्या हुआ। ओबितो उन्हें बताता है कि ब्लैक जेत्सु ने उसके बॉडी पर कंट्रोल करके मादारा को वापस जिंदा करवा दिया। ब्लैक जेत्सु ओबितो के रिनेगान को छीनने की कोशिश करता है ताकि वो मादारा को रिनेगान दे सके, पर ककाशी और मिनाटो ब्लैक जेत्सु को ऐसा करने नहीं देते हैं। ओबितो मिनाटो और ककाशी से उसके रिनेगान को डिस्ट्रॉय करने कहता है ताकि मादारा इसका यूज ना कर सके यन कुरमा मिनातो को बताता है कि वो यंग कुरमा के चक्रा को सेंस नहीं कर पा रहा है। मिनातो और ककाशी ओबितो के रिनेगान को डिस्ट्रॉय करने आगे बढ़ते हैं और तभी वहां साकुरा और गारा नारुतो को लेकर आते हैं और वो मिनातो से कहते हैं कि वो कुरमा के अदर हाफ को नारुतो के अंदर सील कर दे, जिससे नारुतो की जान बच जाए। मिनातो यन कुरमा को नारुतो के अंदर सील कर ही रहा होता है कि ब्लैक जेत्सु उनके बीच आ जाता है, जिससे यन कुरमा ब्लैक जेत्सु के अंदर सील हो जाता है। जिसके बाद वहां मादारा आ जाता है ओबितो के रिनेगान को लेने के लिए, पर ककाशी मादारा पर हमला करता है। मादारा मिनातो के लेफ्ट हैंड को भी डिस्ट्रॉय कर देता है और ककाशी के अटैक को भी रोक लेता है। ओबितो साकुरा और नारुतो को कामुई डायमेंशन में भेज देता है और ककाशी ओबितो को, जिसके बाद माइट गाय मादारा को रोकने के लिए एट गेट ओपन करता है। मिनातो माइट गाय को अटैक करने में हेल्प करता है। मिनातो रॉकली को उसके कुनाई नाइफ मादारा के ट्रूथ सीकिंग ऑप्स की तरफ फेंकने को कहता है। मिनातो अपने साथ ऑप्स को लेकर टेलीपोर्ट कर जाता है। मिनातो को होश आता है तब तक मादारा इन्फिनिट सुकुयोमी में सभी को डाल चुका होता है। मिनातो बाकी सभी होकागेस के पास जाता है, तभी उनके सामने सेज ऑफ सिक्स पास हागारोमो की स्पिरिट आती है, जो उनके हेल्प से नारुतो, ककाशी, साकुरा और सास्के और बाकी सभी टेल्ड बीस्ट को वापस रियल वर्ल्ड में समन करता है। हागारोमो सभी इम्प्योर वर्ल्ड रीइंकार्नेशंस के सोल को फ्री कर देते हैं। मिनातो जाने से पहले नारुतो को बर्थडे विश करता है और उसे प्रॉमिस करता है कि वो कुशिना को सब कुछ बताएगा। तो दोस्तों ये थी कहानी मिनातो नामिकाजे की नारुतो और नारुतो शिपुडेन से। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को SUBSCRIBE करें और वीडियोस के अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें।